पीटा ब्रेड एक फ्लैट ब्रेड है, इसमें आप फिलिंग भर सकते हो, पॉकेट की तरह खुलता है, पॉकेट सैंडविच बना सकते हो और इसको हमस के साथ भी सर्व कर सकते हो। ये बेक भी होता है और तवे पे भी बनाया जाता है। तो 190 ग्राम ऑल पर्पस फ्लावर लिया है हमने। इसके अंदर हम डालेंगे ईस्ट, इसके बाद में हम डालेंगे नमक, शक्कर, थोड़ा सा ऑलिव ऑयल या नॉर्मल तेल और पानी, और इसका आटा गूंद लेंगे दिए गए पानी के मेजरमेंट से। इसके बाद में हमको इसको हल्का हल्का मलना है और तेल लगाने पे ये एकजुट हो जाएगा और 45 मिनट्स के लिए इसको बोल में डाल के प्रूफ होने के लिए रख देंगे। ये डबल साइज़ में हो गया है। अब हल्का सा डस्ट करके हम इसको प्लेटफॉर्म पे निकाल लेंगे और इसको डीगैस करेंगे। इसकी सारी गैस निकालनी है और, और अब आप देखोगे कि ये चिपक नहीं रहा है और अच्छी तरीके से गूंद रहा है। इसको नॉक बैक करने के बाद हम 80 ग्राम की ईच लोई बनाएंगे और उसको हमें बेलना है 6 इंच डायमीटर में। तो ये स्टैंडर्ड साइज़ है पीटा ब्रेड का। तो अब हम हल्का सा तेल लगा के इसको अपने पाम्स के अंदर रख के सिर्फ उंगलियों से इसको रोल करना है ताकि ये एक अच्छी लोई बन जाए। प्रोसेस को फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है अच्छे पीटा ब्रेड बनाने के लिए। सारी बल्स बनने के बाद हम इसको 10 मिनट्स के लिए रेस्ट देंगे। इसके बाद में हम हमारे पीटा ब्रेड्स बनाना शुरू करेंगे। इसको थोड़ा सा डस्ट करके हम बेलना शुरू करेंगे। डस्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना ये चिपकने लगेगा। इसके बाद में इसको फिर से 30 मिनट के लिए प्रूफ होने के लिए रखेंगे। एक ट्रे पे रख देंगे। 6 इंचेस यानी कि 15 सेंटीमीटर का बना है। 30 मिनट्स के लिए प्रूफ होने के लिए रख देंगे। तब तवा गर्म होना चाहिए, लेकिन एकदम ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। फिर इसको पलट देंगे 15 सेकेंड्स के बाद और देखते रहेंगे कि ये नीचे से जले ना। इसके बाद में ये हल्का हल्का पफ होने लगेगी और हम इसको प्रेस कर लेंगे। तो बेसिकली रोटी वाला हिसाब है। ये देखिए पलट के एकदम परफेक्ट पफ अप हो गई है। हमारा पीटा ब्रेड रेडी है। इसको आप खाइएगा हमस के साथ या आप इसका पॉकेट सैंडविच बनाइएगा अपने पसंद की फिलिंग डाल के। तो आप भी जाए बनाए।